पूर्व विधायक लोविन हेम्रम भाजपा में शामीन कहा जामूमों के तीर धनुस में अब पहले जैसा दम नहीं हिमन्ता विश्व सर्मा बोले जार्खन आंदोलन के बड़े नेता अब भाजपा का हिस्सा भाजपा के विधान सबा चुनाओ प्रभारी शिवरा सिंग चौहान ने बाबा बैदनात मंदिर में सापरिवार की पूजा अर्चना जिला कारे समिती के बैठक में हुए शामिल नेताओं और कारे करताओं को दी एक टिप्स राची में दिशा की बैठक में विकास योजनाओं की हुई समिक्षा रक्षा राज्य मंत्री और राची सांसर संजय सेट भी हुए शामिल विकास और जन कल्यान पर जोर और उत्पात पुलिस बहाली की दोड़ में पलामू में चार अभी अर्थियों की मौत पर सरकार घिरी सांसर बीडी राम में सरकार को ठहराया जिम्यदार एक एक करोड रुपे मुआउजी की मांग नमस्कार खबरे जार्खन में आपका स्वागत है मैं हुरू जुनाओ और अब समाचार विस्तार से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने आज नए दिल्ली के भारत मंडपम में जिला न्याय पालिका के दो दिन के राश्टे सम्मेलन का उधगाटन किया इस दोरान उन्होंने कहा कि महिलाओं पर अत्याचार और बच्चों की सुरक्षा समाच के लिए गंभीर चिंता के विशे हैं सम्मेलन का शुबारंब करने के साथ साथ पीम ने समारक डाक्टिकर्ट और सिक्का भी जारी किया भारतिय सुप्रेम कोर्ट की स्थापना के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष में इन्हें जारी किया गया पीम ने अपने संबोधन में जिला नियाए पालिका को नियाए की प्रथम सीड़ ही बताया पीम ने अपने संबोधन में महिलाओं के खिलाफ अत्याचारों के मामलों में जल्द नियाए देने की जरूरत पर बल दिया आज महिलाओं के खिलाफ अत्याचार बच्चों की सुरक्षा समाज के एक गंभीर चिंता है देश्ट में महिलाओं के सुरुक्षा के लिए कई कठोर कानून बने है 2019 में सरकार ने फास्ट्रेक्स फेशल कॉर्ट के स्थाप्रागी योजरा बनाई थी इसके तहट एहम गवाओं के लिए डिपोजिशन सेंटर्स का प्रावधान है इसमें भी डिस्टिक मॉनिटरिंग कमिटी की व्यूवी का महत्वपन हो सकती है इस कमिटी में डिस्टिक जज्ज, डियम और एस्पी भी शामिल होते हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टिम के व्यूवी ने पहलूँआ के बीच समन्वय बनाने में उनकी भ्हमी का अहम होती है हमें इन कमिटियों को और अधिक सक्री करने की जरूरत है महिला अध्याचार से जुड़े मामलों में जितनी तेजी से फैसले आएंगे आधिया आबादी को सुरक्षा का उतना ही बड़ा भरोसा मिलेगा पी-म ने अपरादी कानूनों का भी जिक्र किया पी-म ने सुप्रेम कोर्ट के मार्क दर्शन में इसको लेकर जिला नियाए पालिका को तेजी से प्रशिक्षित करने पर भी जोर दिया इस अफसर पर देश के परधान नियाए धीश जस्टिस डी वाई चंद्रचून ने जिला नियाए पालिका को नियाएक विवस्था की रिल बताया The quality of our work and the conditions in which we provide justice to citizens determines whether they have confidence in us and is a test of our own accountability to society The district judiciary is therefore called upon to shoulder tremendous responsibility and is aptly described as the backbone of the Indian judiciary लगभग 800 नियाय अधिकारियों के दो दिवसीय सम्मेलन में एहम मुद्दों पर मंधन हो रहा है। रेल गाड़ियों को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि वंदे भारत आधुनिक भारते रेलवे का नया चेहरा है। रेल कनेक्टिविटी के लिए ये बड़ा कदम है। पीम ने मेरट लखनव, मदुरे बेंगलूरू और चेन्नई नागरकोयल मारकों पर इन सेवाओं का शुबारंब किया। मेरट लखनव वंदे भारत ट्रेन सेवा पश्चिमी उत्तरब्रदेश के लोगों के लिए तीवर गती से आरामदे सफर का उफार साथ लाई है। इससे पश्चिमी यूपी और प्रदेश की राजधानी अब और खरीब आ गये हैं। करनाटक और तमिल नाडू में नई वंदे भारत ट्रेनों को पीम ने दक्षिन भारत के विकास के लिए अपनी सरकार की प्रतिवत्ता का उधारन बताया। पीएम ने कहा कि पूरे दक्षण भारत में वंद्य भारत सेवाओं से परियटन और विकास के नयव सरपैदा हो रहे हैं इस साल के बजेट में हमने तमिल नाडू को छे हजार करोड रुपे से ज्यादा का रेलवे बजेट दिया है ये बजेट 2014 की तुर्णा में 7 टाइम साथ गुना से अधिक है तमिल नाडू में 6 बंदे भारत ट्रेंज पहले से ही चल रही है इन दो ट्रेंज के साथ ये संख्या अब 8 हो जाएगी इसी तरह करनाटका के लिए भी इस बार 7 हजार करोड से ज्यादा का बजेट आवंटित हुआ है ये बजेट भी 2014 की तुर्णा में 9 टाइम 9 गुना अधिक है पूर्व मुख्य मंत्री चमपाई सोरेन के बाद अब जामूम के बोरियों से पूर्व विधायक लोबिन हेम्रोम ने भी भाजपा की सदस्यता ग्रहन कर ली है राची स्थित पार्टी के प्रदेश कारेले में आयोजित मिलन समारों में भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबुलल मरांडी ने उन्हें पार्टी की सदस्यता दिलाई इस मौके पर विधान सभा चुनाव सप्रभारी हिमन्ता विश्वा सर्मा नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बावरी और पूरो मुख्य मंत्री चंपई सोरिन समेत कई अन्यनेता मौजूद थे चुनावी वर्ष में जार्खन मुट्टी मुचा को एक के बाद एक जटके लग रही हैं कुलहान टाइगर के बाद जार्खन राज्य आंदोलनकारी नेता और जामुमो के पूरोर विधायक लोबिन हेंब्रम ने भी आज भाजपा का दामन थाम दिया राची स्तित प्रदेश भाजपा कारले में उन्होंने चुनाव सप्रभारी हिमंता विश्वा सर्मा प्रदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांडी पूरो मुख्य मंत्री चंपई सोरिन नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बावरी समेत अन्य नेताओं की मौजुदगी में भा श्री हेंब्रम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मूदी और केंद्री ग्रिह मंत्री अमित्शा के प्रती आस्था प्रकट करते वे कहा कि जामुमों के तीर धनुष में अब पहले जैसा दम नहीं रहा संथाल परगना में अवैद घुस पैट, डेमोग्राफी बदलाव और शेत्र में महिलाओं की सुरक्षा पर चिंता जताते वे उन्होंने कहा कि जार्खंट को बचाना और समवारना जामुमों के बूते की बात नहीं आज यहां बांगा दिसी गूस में टियार करके आदिवासी नर्की से साधी कर रहे हैं लास जिहाद चल रहा हैं अब उस भाहने जवी प्याप्या रहे हैं और चालुप बंचाइप्टे हैं मुख्या खांपड हो मुख्या बन रही हैं प्रदीश चुनाओ सप्रभारी हिमंता विस्वा सर्मा ने कहा कि अवैद घुसपैट के खिलाब भाजपा द्वारा तीन महिने पहले शुरू किये गए अव्यान से लगातार लोग जुड रहे हैं और इसको लेकर जन जागरुपता भी बढ़ी हैं उन्हेंने कहा कि इसका असर या हुआ है कि राज्य के विकास और घुसपैट मुक्त जार्खन के लिए जार्खन आंदुलन के बड़े नेता अब भाजपा का हिस्सा हैं इस असर पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्षब बाबुलाल मरांडी ने श्री हेंब्रम का पाटी में स्वागत करते हुए जार्खन मुक्ती मोचा पर निसाना साधा उन्होंने कहा कि जामूमों के नेता के लिए सत्ता सरोपरी है या पाटी दलालों से घिरी है स्री मरांडी ने कहा कि लोग अब समझ चुके हैं कि केवल भाजपा ही वास्तव में आदिवासियों और मूल वासियों की हितैसी है इस मौके पर पूर्व मुखे मंत्री मधुकोडा और पूर्व विधायक सीता सोरेन समित कई अन्यनेता मौजूद थे एराची से सरीता की रिपोर्ट जहा कि वे पूरी ताकत के साथ लंबित कारियों को पूरा करेंगे आज एक ग्राम परधान को सम्मान देते हुए बिधाय की बनाया और मंत्री बनाया इसके लिए हम अधिशम गुरु सिकूर्व राची में आज रक्षा राजमंत्री सासांसद संजय सेट की अधक्षता दिशा की बैठक हुई इस दोरान विकास योजनाओं के किरियान में पर चर्चा हुई और जन कल्यान तथा विकास पर जोर दिया गया स्री सेट ने अधिकारियों को समय का पाबंद रहने की हिदायत दी तथा बैठक के साथ ही विसेओं को गंभीरता से लेने का नर्देश दिया उन्होंने अमरित योजना के तहट अधूरे कारियों को पूरा करने तथा अन्य केंदर प्रायोजित योजनाओं को समय पर पूरा करने की हिदायत दी बैठक में बालू की अनुपलपता से कारियों के प्रभावित का मामला भी छाया रहा बैठक में या निर्ना लिया गया कि अब हर तीन महिने में दिशा की बैठक होगी इस दोरन राजसभा सांसर्द महुआ मांधी, सांसर्द दिपक प्रकास, आदेते साहु, विधायक सीपी सिंग, नवील जैसवाल और राची के उपायुक्त राहुल कुमा सिना समेत अन्ने प सभी मंडल और जिला अध्यक्ष को संबोधित करने के लिए पहुँचे, श्री चौहान को मंच तक संताल निर्त करते हुए पहुँचाया गया, उसके बाद या बैठक शुरू की गई, इस बैठक में मुख्य अतिती केंद्र कृशी मंत्री, शिवराज सिंग चौहान के अ देवघर दोरे के करम में केंद्र कृशी मंत्री, सहभाजपा के प्रदीश, विधान सभाचुनाव प्रभारी, शिवराज सिंग चौहान ने आज बाबा बैधनात धाम मंदिर में सहभ परिवार पूजा अर्चना कर मंगल कामना की, स्री चौहान देवघर एयरपोर्ट से सीधे कड़ी सुरक्षा के बीच बाबा बैधनात मंदिर पहुंचे जहां पांच पूरुहितों के द्वारा प्रसासनिक भवन में पूरे विधी विधान से संकल्प कराया गया, जिसके बाद उन्हें बाबा बैधनात मंदिर के गर् सब्सक्राइब भाजापा के वरिष्ट नेता और च्छतिसगर के उपमुख्य मंतری विजए सर्मा ने गिरिडी में भाजापा जिला कारे समय्थी के वैठक में हिस्सा लिया और कारेकरताओं को चुनावी टिप्स दिये उन्होंने पत्रकारों से बाचित करते हुए राजे सरकार पर प्रहार किया और जनता से किये चुनावी वायदों को पूरा नहीं करने का आरूप लगाया 36 गड़ की उपमुख्य मंतरी ने कहा कि चुनाव आता देख सरकार जनता को नई घोशनाओं के नाम पर एक बार फिर छल रही है इस मौके पर भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र कुमार राय ने कहा कि जार्खन में अगली सरकार भाजपा की बनेगी से उपस्थे थे पूट और हत्या कमामला प्रकास में आया है कोडर्मा घाटी के लाठ बहिया में जंगल से चत्रा जिले के टंडवा थाना शेत्र में एक व्यक्तिक शव बरामत किया गया है जबकि इसी जंगल से उसके साथ गाड़ी में चल रहे एक अन्य सक्स को गंभी रूप से जख्मी हालत में पाया गया जिसे इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराया गया है परीजनों के अनुसार ये दोनों मुंबई से आने वाले किसी यात्री को रिसीब करने के लिए कोडर्मा स्टेशन के लिए घर से दो दिन पहले निकले थे इस बीच दोनों के अपहरन की जानकारी मिली और फिरोती की मांग की गई लेकिन आज सुबा अचानक उन्हें मौत की सूचना मिली पुलिस पूरे मामले की छान भी इन में जुटी है भारतिय कम्यूनिस्ट पार्टी द्वारा दो सितंबर को समुचे राजे में किसान दिवस मनाया जाए जार्खन किसान सभा के अध्यक्षे सहाजारी बाग के पूर्व सांसत भूनेश्वर प्रसाद मेहता ने बताया कि इस दौरान सभी जिला मुख्याले में धर्ना प्रदर्शन आई जित होगा जार्खन अलग राजबे 24 वरस हो गया लेकिन अवे तक ना तो विस्थापन निती बनी और ना नियोजन निती बनी यहां का जमीन किसानों का गरीबों का अधिवासियों का धलित का जैसे तैसे अधिगरहन हो रहा है ना तो उचित महोजा मिलता है और ना नोक्री मिलती है और किसानों की मांग को लेकर के रमना पर रसंद एलिक किया जाता है बुकारो स्टेल ले प्लांट से अप्रेंटिस सिप किये हुए विस्ताफित नियोजन की मांग को लेकर आंदोलन रथ हैं विस्तापितों ने आंदोलन तेज करते वे प्लांट के वरी अधिकारी अधिशासी निदेसक को परीजनों सहित आवास में ही 14 घंटे तक कथित तौर पर बंधक बना कर रखा इधर बुकारो स्टिल आफिसर एसुसेशन के अध्यक्ष एकी सीह ने पत्रकारों से बाचीत करते वे कहा कि प्लांट के अधिकारी और करमचारी भै के माहौल में कारी करने को विवस हैं पूरे मामले में पुलिस की कारिशेली की आलूच ना करते वे इसुसेशन ने कहा कि एसुसेशन इस मामले से जहारखन के मुख्य सचीव और इस पात मंतराले को भी अवगत कराएगा ठीक हो जाएंगी और हमारे लोगों को सुरच्छा मुहया कराएगा हमारे लोग निश्चित रहेंगे कि हमारे इस तरह की घटना का पुनुराबिती नहीं होगा तो मुझे कुछ नहीं कराएगा लेकिन अगर कहीं होगा तो बुकारो इस पील आपीसर एस तरह से जहाएगा तब ही जाकर के हम लोग यहां अच्छा से काम कर पाएगा आपकी योजणा आपकी सरकार आपके द्वार कारिकरम के तहट आज राज़िभर में विभिन अस्थानों पर शिवीर आयूजित कर आम लोगों की शिकायतों का आउन दा स्पोर्ट मिस्पादन किया गया साथ ही लोगों को जनकल्यानकारी योजनाओं की जानकारी भी दी गई मौके पर लाबुकों के बीच परी संपत्यों का भी वितरन किया गया सांसद विश्नु दयाल राम ने उतपाद पुलिस बहाली की दोड में पलामू के चियांग की एरपोर्ट में चार अभीयरतियों की मौत पर दुख जताया है उन्होंने परीजनों को एक एक करोड रुपे मौजा देने की मांग की आज जिमें उतपाद विभाग के सिपाहियों की निवति की प्रिक्रिया 27 तारिक से प्रारम्भ की गई है और आज 30 तारिक है यानि चार दिनों में चार मौतें इसके लिए कौन जिमेवार है और इतना आनन फानन में इतनी कूब वस्था के बीच तुद्पाद सिपाहियों की निवति में इतनी हरवड़ी क्यों पांच साल के अंतरगत पांच लाक्षिवाओं को नौकरी देने का वाइदा करने वाली सरकार आज इतनी जल्दी वाजी में क्यों है चुनाव आने वाला है इसलिए अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर पूरु विधायक लोबिन हेम्रम भाजपा में शामिल कहा जामूहों के तीर धनुस में अब पहले जैसा दम नहीं हिमन्ता विस्थवा सर्मा बोले जार्खन आंदोलन के बड़े नेता अब भाजपा का हिस्सा भाजपक विधान सब चुनाव प्रभारी शिवराज सिंग चौहान ने बाबा बैदनात मंदिर में साप परिवार की पूजा अर्चना जिला कारे समिती की बैठक में हुए शामिल नेताओं और कारेकर्टाओं को दिये टिप्स राची में दिशा की बैठक में विकास योजनाओं की हुई समिक्षा रक्षा राजिमंत्री और राची सांसद संजय सेच भी हुए शामिल विकास और जनकल्यान पर जोर और उत्पाद पुलिस बहाली की दोड में पलामू में चार अभी हरतों की मौत पर सरकार घिरी सांसद बीडी राम ने सरकार को ठहराया जिम्यदार एक एक करोड रुपे मौाई जी की मांग